क्या छुपाया गया था कच्चा थीवू का सच क्या थाला हुआया था क्या बगले सैकाता हुआया था कास्टा था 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 क्या था को खाया था था की प्रूंग सुरक्षा की द्रस्टी से बहुत महत्वफुन है देश आजाद हुआ तब हमारे पास्ता और ये हमारे भारत का अभिन्न अंग रहा है लेकिन कॉंग्रेस ने चार पाँच दसक पहले कह दिया कि ये दिप्तो गैर जरूरी है फालतु है यहां तो कुछ होता ही नहीं है और ये कहते हुए मा भारती का एक अंग आजाद भारत पर ये कॉंग्रेस के लोगों ने इंडिया लाइक के साथ यों ने मा भारती का एक अंग काट दिया यानि आर्टी आई के खुलासे के बाद ये मुद्दा जोर पकरने वाला है और चुनावी मौसम में विपक्ष को घेरने के लिए बीजेपी को एक और मुद्दा मिल गया है पीएम ने कच्च्व थीवू पर एक आटी आई रपोर्ट का हवाला दे कर सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर पोस्ट कर लिखा आखे खोलने वाली और चौका देने वाली नए तत्यों से पता चलता है कि कैसे कॉंग्रिस ने बेरहमी से कच्च्व थीवू को दे दिया इससे हर भारतिय नाराज है और लोगों के मन में फिर से इस बात की पुष्टी हुई है कि हम कभी भी कॉंग्रिस पर भरोसा नहीं कर सकते भारत की एकता, अखंडता और हितों को कमजोर करना कॉंग्रिस का काम करने का तरीका रहा है 75 साल और गिनती जारी है वहीं ग्रहमंत्री अमिर शाह ने भी कॉंग्रिस को आड़े हाथ हो लिया शाह ने सोचल मीडिया पर एक पोस्ट श्वेर किया है जिसके कैप्शन में लिखा कॉंग्रिस के लिए तालिया पोस्ट में अमित स्वाह ने लिखा उन्होंने स्वेक्षा से कच्छा थिवु को छोड़ दिया और उन्हें इसका कोई पच्तावा भी नहीं था शाह ने आगे लिखा कि कभी कॉंग्रिस का कोई सांसद देश को बाटने की बात करता है तो कभी भारतिय संस्कृति और परमपराओं को बदनाम करता है इससे पता चलता है कि वो भारत की एकता और अखंडता के खलाप है वो सिर्फ हमारे देश को बाटना या तोड़ना चाह जानते हैं कि यह किसने किया और किसने इसे छुपाया बल्कि ये भी जानते हैं कि 1974 के कच्छा थिवू समझ्वाते के लिए जिम्धार पाचियां कौन थी और 1974 में मचुवारों का अधिकार कैसे समाप्त किया गया In 1974, India and Sri Lanka in June 1974 concluded an agreement where they drew their maritime boundary and in drawing the maritime boundary Kachyatibu was put on the Sri Lankan side of the boundary This agreement of 1974 had three other clauses, one clause which said that each country shall have sovereignty and exclusive jurisdiction and control over the waters The second clause, article 5, it gave to Indian fishermen that they will continue to access Kachyatibu as hitherto and will not be required to obtain travel documents अब यहां ये समझना भी जरूरी है कि आखर ये पूरा मामला क्या है दरसल तमिलनाडू BJP चीफ के अन्ना मलाई ने कच्चा थिवु के बारे में जानकारी को लेकर RTI दायर की थी रिपोर्ट में सामने आया है कि साल 1974 में भारत की ततकालीन प्रधानमंत्री इंदुरा गांधी और श्रुलंका की राश्पती श्रीमावो भंडार नाइके ने एक समझोता किया था इसके तहत कच्चा थिवु द्वीप को श्रुलंका को अपचारिक रूप से सौंप दिया गया था रपोर्ट के मुताबिक इंदुरा ने तमिल नाडू में लोकसभा कैमपेण को देखते हुए ये समझोता किया था 1974 में इंदुरा गांधी की सरकार ने इस द्वीप को श्रुलंका को गिफ्ट कर दिया था 1974 में दोनों देशों के बीच दो बैठके हुई थी पहली बैठक 26 जून को कोलंबो में और दूसरी 28 जून को दिल्ली में हुई दोनों बैठकों में द्वीप श्रुलंका को देने पर सेहमती बनी रिपोर्ट में कहा गया है कि समझोते में कुछ शर्ते रखी गई जैसे भारती मचुआरे अपना जाल सुखाने के लिए इस द्वीप पर जा सकेंगे द्वीप पर बने चर्च में भारती लोगों की बिना वीजा एंट्री होगी एक ऐसी भूमी जो भारत और टमिल का एक हिस्सा था और जिससे टमिलनार के मच्छवारों की जीवनी और जिन्दगी और सुरक्षा जुड़ी हुई थी उसको कंसील्मेंट कुंस्पिरिसी और कल्यूजन से कॉंग्रस और ड्यम्क के प्रतम परिवार ने सौंप दिया ठाली में और हमने देखा है कि 1974 में यह निर्णे लिया गया परंतु 1960 से ही इसकी भूमिका बनाने के लिए नहरू जी ने जिस प्रकार से कहा कि इस टुकडी की क्या एहमियत है इसकी कोई एहमियत नहीं इस जमीन की उसके बाद जब एंसी सेतलवाद और लीगल ओपिनियन हिस्टॉरिकल ओपिनियन और जॉइंट सेक्रेटरी म.E.A. क का ओपिनियन था कि यह जमीन हमारी है उसको भी नजर अंदाज किया यह और केवल कॉंग्रेस ही नहीं कॉंग्रेस ने डियमक की उस समय की सरकात करूना निदीजी को पूरे कॉंफिडेंस में लिया बहुत पहले से उनके साथ चर्चा चलती रही और आज तथे यह दिखात होता है कि हूँ हिडिट क्यूंकि करूना निदी जी ने बताया उनसे कि पब्लिक रियक्शन आएगा तो मैं गैरंटी लेता हूं कि इसको मैं बहुत ही कम कर दूंगा ताकि इससे कोई बवाल ना मचे तो देखिए कॉंग्रेस डिट डियमक के हिडिट दोनों ने मिलकर दो इजेपी को बोलने का मौका मिल गया है हाला कि प्रधानमंत्री नरिंदर मोदी कच्च्वा थिवू का मुद्दा संसद में प्रोलंका सरकार उन पर कारवाई करने लग गई उनकी नौकाओं को भी जब्त किया गया यानि कई